ECR के साथ ग्राम श्रीपूर एरिया अंतरगज शिवडांगा SSI कोलियरी में बुद्वार को जाइन्ट आक्शन कमिटी की ओर से कोलियरी प्रबंधन के विरुद पत्सभा की गई जाइन्ट आक्शन कमिटी के नेताओं ने कोलियरी को बंद करने की साजिश करने का आरोप लगाया इसीर के साथ ग्राम श्रीपूर एरिया अंतरगज शिवडांगा SSI कोलियरी में बुद्वार को जाइन्ट आक्शन कमिटी अथाद जाइक की ओर से कोलियरी प्रबंधन के विरुद पत्सभा किया गया जाइन्ट आक्शन कमिटी के नेताओं ने कोलियरी को बंद करने की साजिश करने का आरोप लगाया है इसन जैक के नेताओं ने एक सुर में कहा कि किसी भी कीमत पर ख़दान के अंदर SDL को उठाने नहीं दिया जाएगा क्योंकि कोलियरी में कोले का भंडार पड़ा हुआ है इस संबन में HMS की शेत्रिय सचीव आरपी मंडल ने बताया शिवडांगा SSI कोलियरी में DGMS द्वारा जो वाइलेशन दिया गया था कि ख़दान के अंदर बालू भराई की जाए वच्छे मैने पहले ही समात हो चुका है लेकिन प्रबंधन तानाशाही रवया अपनाते हुए कोलियरी को चालू करने के बजाए बंद की और अग्रसर हो रही है लेकिन इन मनसूबों को श्रम संगठन के द्वारा कभी पूरा होने नहीं दिया जाएगा मंगलवार को कोलियरी प्रबंधन के निर्देश पर कुछ श्रमिक HDL खोलने के लिए आये थे हम लोगों ने कड़ा प्रतिवाद करते हुए HDL ले जाने के लिए रोग दिया है इसकोलियरी में 3.5 मिलियन उच्च गोटी का कोईला ख़दान में पड़ा हुआ है लेकिन प्रबंधन इसकोलियरी को निकालने के बजाए नए-नए साजिश रच कर इसकोलियरी को बंद करना चाहती है श्रमिकों का विकास का कारे पूरी तरह से ठप पड़ा हुआ है सडक से लेकर बिजली पानी और क्वार्टर मरमत कारे जस का तस पड़ा हुआ है प्रबंधन मजदूरों का शोशन कर रही है इनी से भी मुद्दो को लेकर हम लोगों ने आंदोलन करने की तयारी की है वाज़। में मदूर्द शाथी को जो सुने उठीक है लेकिन हम सब्कुआ कि भात रखा है इस कि आप करें है को शुद्रकर कें यह करें कंडूर के दीनी साफीन सब्सक्तरFr. इस मौके पर HMS के आरपी मंदर, रामधार हरीजन, किशुन देवदास, BMS के राजिंद्र यादव, C2 के शीतल चक्रवर्ती, विरेंद्र महतो, रामकुमार नोनिया के केसी के नारायन शाओ, महमत सुभान मिया, इनमोसा के आफ्ताब आलम उपस्ति थे, BN सिंग की रिपोर्ट, पब्लिक टाइम्स. अरे मोटर साइकल लेने के लिए है, होंडा की सौ आ रही है, जो जादा चले, जादा ठिके, आ रही है होंडा की सौ, होंडा के बरोसे के साथ,